नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान के बारे में। इसमें हम लोग भारत का इतिहास देख चुके हैं और फिर हम लोगों ने बात की थी विश्व के इतिहास के बारे में। आज बात करेंगे हम लोग भारतीय कला एवं संस्कृति के बारे में, यानी कि Indian art and culture के बारे में। याद रखिए, जितने भी आपके लेक्चर हैं सामान्य ज्ञान से संबंधित, वो सभी सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डले हुए हैं, ठीक, एक ही जगह। तो इसमें हम लोग चैप्टर बाई चैप्टर बात करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे हम लोग इसमें भारत में संगीत की परंपरा, ठीक है, भारत में संगीत की परंपरा। नाद एवं लय के माध्यम से हृदय की सूक्ष्म भावनाओं की अभिव्यक्ति ही संगीत यानी कि सम प्लस गीत है, ठीक है। भारत में संगीत के प्रारंभिक उदाहरण आपका ऋग्वेद और सामवेद के गीत थे। भारत में संगीत के प्रारंभिक उदाहरण ऋग्वेद और सामवेद के गीत थे। सामवेद में विभिन्न प्रकार के संगीत वाद्यों का भी विवरण प्राप्त है आपको। पाँच सौ ईसा पूर्व, पाँच सौ ईसा पूर्व के प्रसिद्ध व्याकरण पाणिनि ने अपनी कृति यानी कि अष्टाध्यायी में संगीत के बारे में सर्वप्रथम उदाहरण दिया कि एक त्रिक प्रातिशाख्य में सर्वप्रथम संगीत के ग्रंथ यानी कि संगीत के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। तो याद रखना, अष्टाध्यायी किसकी है, किसकी रचना है? यह है पाणिनि की। ऐसा मान, ऐसी मान्यता है कि संगीत का पैमाना ललित कला, ताल, सुर अथवा लय एवं अंक के सम्मिश्रण से निर्मित हुआ है। संगीत कला के सात स्वर हैं। संगीत कला के कितने स्वर हैं? सात। कौन कौन से? साज, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत, निषाद। संक्षेप में इन्हें क्या कहते हैं? सारे गामा पा धानी अथवा सप्तम कहा जाता है। इस पॉइंट को याद रखना। आधुनिक काल में संगीत का विभाजन तीन चरणों में हुआ है। क्या? शास्त्रीय संगीत, फिर है आपका सुगम संगीत, फिर है आपका लोकगीत। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं शास्त्रीय संगीत का विभाजन देखते हैं। तो ये विभाजित है हिंदुस्तानी संगीत और दूसरा है कर्नाटक संगीत। जो आपका शास्त्रीय संगीत है इसका विभाजन हिंदुस्तानी संगीत और कर्नाटक संगीत में। तो चलिए हम लोग पहले बात करते हैं हिंदुस्तान संगीत का विभाजन।
हिंदुस्तान संगीत का विभाजन है आपका ध्रुपद, धमार, ख्याल, तराना, ठुमरी, दादरा, टप्पा। हिंदुस्तान संगीत का विभाजन किस किस में है? ध्रुपद, धमार, ख्याल, तराना, ठुमरी, दादरा और टप्पा। कर्नाटक संगीत का विभाजन की बात करें हम लोग तो पादम, जवाली, तिल्लाना, कृति और सिलोकम इसके विभाजन है। ठीक है, अब बात करते हैं सुगम संगीत का विभाजन देखते हैं। तो जो आपका सुगम संगीत का विभाजन है ये भजन, गीत, गजल, कव्वाली, डिस्को और पॉप संगीत में विभाजित है। अब हम लोग देख लेते हैं लोकगीत का विभाजन। तो लोकगीत का विभाजन है आपका पंडवानी, बम्बुलिया और लेजा गीत, ये आपका लोकगीत का विभाजन है। आगे चलते हैं। देखिए, पहले हम लोगों ने बात की थी आधुनिक काल में संगीत का विभाजन, उसके बाद एक तीन थे, फिर आपके इसमें शास्त्रीय संगीत था, ये हिंदुस्तान संगीत, ठीक है, शास्त्रीय संगीत में हिंदुस्तान और कर्नाटक। फिर आता है आपका सुगम, सुगम संगीत का विभाजन, तो ये छह चरणों में था। फिर तीसरा है आपका लोकगीत का विभाजन, तो ये तीन चरण ही हो गए, और तीन के बाद आपका चार, जैसे दरिया ददरिया गीत हो गया, रेलो गीत हो गया पांचवा, छठा चेत परब गीत, धनकुल गीत, हरदौल गीत, हरदौल की मनौती, ये आपका ओरछा निवाड़ी जिले में एमपी में ज़्यादा मनाया जाता है। चौकड़िया भाग, आला, लावनी, पम्बावाड़ा, माच, संकीर्तन, संकीर्तन, खोंग जोम परवा, चाकरी, भाखा गीत, मांग मांगनियारो गीत, पड़ियानी, पंचवाद्यम, थाया मवाका, पोवाड़ा, गोथल गीत, फाग गीत, चेता, नचारी, लगनी राग गीत आदि और कजरी और चैत्री। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। कीर्तन, कीर्तन और कृति कर्नाटक शैली के दो प्रमुख राग और लय हैं। जो कीर्तन और कृति है ये आपके कर्नाटक शैली के दो प्रमुख राग और लय हैं। गजल, दादरा, तराना हिंदुस्तान शैली के राग हैं।
लोक संगीत में लय की प्रधानता होती है। लोक संगीत में लय की प्रधानता होती है। लय को संगीत, लोक संगीत का प्राण कहा जाता है। लय को लोक संगीत का प्राण कहा जाता है। ब्रज प्रदेश में लोक संगीत के अंतर्गत सारंगी, बांसुरी, बीन का प्रयोग विशेष प्रचलित है। ताल के संदर्भ में बात करें तो संगीत के लिए नक्कारा, ढप, ढोलक, मृदंग, खंजरी, तार का प्रयोग किया जाता है। एक अच्छे लोक संगीत में सबसे अधिक महत्व बांसुरी को दिया गया है। भारत का सबसे प्राचीनतम संगीत यंत्र वीणा है। भारत का सबसे प्राचीनतम संगीत यंत्र कौन है? वीणा। संकी संगीत की उत्पत्ति के संबंध में मान्यता यह है कि यह कला शिवजी से देवी सरस्वती को प्राप्त हुई। ठीक है, देवी सरस्वती ब्रह्मा की पत्नी को संगीत और साहित्य की अष्टधात अष्टात्री देवी माना जाता है। अमीर खुसरो को सितार सहस्त्रकार सहस्तार का जनक माना जाता है। यानी कि जो आपका सितार है इसका जनक किसे माना जाता है? अमीर खुसरो को। ठीक है, जर्मन संगीतकार बीथोवन ल्यूडविग वॉन कान से बहरा होने के बावजूद विश्व संगीत को सराहनीय योगदान दिया। चलते हैं आगे, क्या है आगे? ध्रुपद। ध्रुपद संगीत शैली उत्तर भारत में पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में अस्तित्व में आई। जो आपकी ध्रुपद संगीत शैली है ये उत्तर भारत में पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में अस्तित्व में ये आई। यही वह काल था जब तानसेन, बीजू बावरा एवं स्वामी हरिदास जैसे ध्रुपद के महान आविर्भूत हुए। ख्याल उत्तरी भारत में प्रचलित एक सामान्य किंतु संगीत कला का सर्वोच्च स्तर है। ख्याल शब्द फारसी भाषा से लिया गया। जो आपका ख्याल शब्द है ये फारसी भाषा से लिया गया है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है विचार अथवा कल्पना। ख्याल को कला की दुनिया में उच्चतम स्थान कराने प्रदान कराने का श्रेय अठारहवीं सदी में ख्याल के महान मर्मज्ञ नियाकत खान इन्हें क्या बोलते हैं? सदारंग एवं उनके भतीजे अदारंग को दिया जाता है। भारत में ख्याल के चार प्रमुख केंद्र हैं जो घराना के नाम से विख्यात हैं, विख्यात हैं। भारत में ख्याल के चार प्रमुख केंद्र हैं जिन्हें घराना के नाम से बोला जाता है। ये घराने कौन कौन से हैं आपके? ग्वालियर, आगरा घराना, जयपुर अतरौली घराना और फिर है आपका किराना घराना। बड़ा और छोटा ख्याल के समांतर समानांतर यहाँ दो प्रकार के राग हैं, विलंबित यह मध्यम गति का राग है और दूसरा है द्रुत या तीव्र गति का राग है। इन घरानों को याद रखना है आपको, क्योंकि जब कभी श्रेणी में आ जाते हैं क्रम में लगाने के लिए, या इन चार को दे देंगे, एक गलत दे देंगे, इसमें तीन सही दे देंगे एक गलत, तो इनमें से पूछेगा कि ख्याल घराने में से कौन सा घराना नहीं है इनमें से नीचे दिए गए, तो इन चारों को आपको याद रखना है, ग्वालियर, आगरा, जयपुर, अतरौली और किराना। ठीक है। राग कामेश्वरी की रचना पंडित शंकर ने की थी। राग कामेश्वरी की रचना पंडित रविशंकर ने की थी। तो ये था आपका भारतीय कला एवं संस्कृति का पहला चैप्टर। इसके बाद हमारा दूसरा चैप्टर आएगा भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य नृत्य। ठीक है, इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे।